नमस्कार दोस्तो आप सबे का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल वेटनरी मेडिसन रब्यू में दोस्तो आज मैं आपको शुशीमा लेबरेटरीज के बोलस स्पास्डिक वेट के बारे में बताने वाला हूँ लेकिन इन सबी से पहले कर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और साथ में जो बगल में बेल आइकान अथा उसको प्रेस करके ओल पर सेलेक कर लीजे जिसे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे अब अगर हम बात करें इस पास्टिक बोलस की तो यह सेड्यूलेज प्रेस्क्रिप्सन ट्रक्स की दवा है यानि आपको अपने जो डॉक्टर है जो अपके प्रक्टिशनर है उनके कहने के अनुसारी अपने जानुर को यह दवा देनी होती है इसके कमपोजिशन की बात करें तो इसमें पीटो फेनोन हड्रोक्लोराइट पचीस अमजी पर बोलस में मिला हुआ है फेनपी वरेनियम ब्रोमाइड सूनेकस्क्लो 2MG पर बोलस में मिला हुआ है और फैर अक्सीकेम 2MG पर बोलस में यह पड़ा हुआ है अब अगर हम बात करें, पीटो फिनोन हाइड्रोक्लोराइड की, तो ये एक एंटिस्पास्मोर्डिक कमपाउंड है, यानि पीट दर्द में यूज किया जाने वाला ये कमपाउंड है, ये बहुत तेजी से आपके जानवर की स्मूथ मसल्स को आराम देता है, स्मूथ मसल्स यानि ये अफेक्टेट सेल से सेगनल भेजता है, जो ये आपका फैनपी वरिनियम ब्रोमाइड, ये उसको ब्लॉक करता है, जिसे दर्द का जो एहसास होता है, वो कम हो जाता है, पैराक्सी के इम, ये एक दर्द निमारक है, ये तुरंत आराम देता है, दर्द, सूजन, दिखाना, अंग दिखाना, जो उसमें दर्द होता है, आपके जानवर को, उसमें इसका जो रिजल्ट है, बहुत जबरदस्त है, जानवर जब आपका बच्चा देने के बाद, जो आपके जानवर को दर्द होता है, उसमें भी इसका रिजल्ट नंबर एक का है, आप इस द जाएगा यह आपका चार बोलस का स्ट्रिप आता है चार बोलस के स्ट्रिप कदाम होता है इकातर रूपए इकातर रूपए में आपको चार बोलस मिल जाएगा इसको दिना कितना होता है तो आपके जो बड़े जानवर हैं गोडा उंट इन सभी को बीड़ी देना होता है एक आप वजन के हिसाब से एक डबलेट में पांच खुराग बना के अराम से वजन के हिसाब से दे सकते हैं इस दवा के जो रेजल्ट है वो काफी नमबर एक का है तो यह था आपका वीडियो कैसी लगी है वीडियो आप कमेंट करके बता सकते हैं अगर चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर लें वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर लें और अगर वीडियो इंफर्मेटिव लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ सेयर करें मेरेंगे अगली वीडियो में नमस्कार